एक Right Partner का लाइफ में होना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा। पता है, एक समय के बाद ना गुड लुक्स समझ में आते हैं, ना फाइनेंस समझ में आता है, ना पैसा समझ में आता है, ना ही दोस्त यार समझ में आते हैं, ना ही रिश्तेदार समझ में आते हैं। सिर्फ एक चीज़ आपकी दौलत होती है, वो है आपका लाइफ पार्टनर, वो है आपका सोलमेट, जिसके दम पर आप ज़िंदगी को खुशी से जी पाते हैं, संतोष से जी पाते हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि लाइफ में हम एक पार्टनर डिजर्व करते हैं, हम एक पार्टनर खोजते हैं, हम एक पार्टनर चाहते हैं, हम उसे पाते भी हैं, लेकिन कुछ समय बाद हमें एहसास होता है कि ये पार्टनर तो क्या करना चाहिए, ऐसे में क्या करना चाहिए, हमें कैसे हमारे लिए अपने लिए एक सही पार्टनर को खोजना चाहिए। नमस्ते जी, एक बार फिर से मैं हूं Mayank Dhairyawan, आपका अपना happy wala healer. दोस्तों, हम यहाँ हील करना सीखते हैं लाइफ के छोटे छोटे प्रॉब्लम्स को, जिन्हें सीख कर आप अपनी पर्सनल और सोशल लाइफ में ग्रो करते हैं, वो भी हैप्पी वाले अंदाज में। दोस्तों, सबसे पहले WHO की एक रिसर्च के बारे में चर्चा करते हैं, जिसके अकॉर्डिंग अमेरिका में हर साल करीब करीब 23% ऐसे लोग होते हैं जो सिंगल रह जाते हैं अपनी लाइफ में। इस वजह से उन्हें कोई बड़ी गंभीर बीमारी होती है या फिर उनकी मृत्यु हो जाती है, और मृत्यु दर में सबसे ज़्यादा है हार्ट अटैक। मतलब कि आप समझ रहे हैं ये कितना खतरनाक है, अकेले रह जाना कितना खतरनाक है। मैं एकांत की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं अकेलेपन की बात कर रहा हूँ, मैं सॉलिट्यूड की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं लोनलीनेस की बात कर रहा हूँ। हाँ, अगर आप स्पिरिचुअल हो करके एकांत को स्वीकार करते हैं, एकाकीपन को स्वीकार करते हैं, तो it's okay. बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ब्रह्मचारी का जीवन बिताते हैं और बहुत अच्छे से बिताते हैं, क्योंकि वो अकेले होते ही नहीं, वो परमात्मा के साथ होते हैं, वो अपने ईस्ट के साथ होते हैं। तो ये समझ में आता है कि अकेलापन कितना खतरनाक है। अब कोई तो चाहिए, अब कोई चाहिए, उसके लिए कौन चाहिए? एक Right Partner चाहिए। तो Right Partner को कैसे अट्रैक्ट करें, उसके लिए आज मैं एक बहुत ही अच्छी टेक्निक बताऊंगा आपको। यूनिवर्स के एक रूल को हम जानते हैं कि जैसा हम चाहते हैं वैसा हमें मिल जाता है, या फिर जैसा हम होते हैं वैसा हमें मिल जाता है। कहने का मतलब ये है कि आपको कैसा पार्टनर चाहिए ये आपको यूनिवर्स को बताना होगा। आपको प्रॉपर पेन और पेपर लेकर लिखना होगा कि उसकी हाइट कैसी होनी चाहिए, उसका वेट कैसा होना चाहिए, वो कितना पढ़ा लिखा होना चाहिए, वो कैसा दिखने वाला होना चाहिए, उसकी हेयर स्टाइल्स कैसे होने चाहिए, उसकी लाइफस्टाइल कैसी होनी चाहिए, उसका बिहेवियर कैसा होना चाहिए। और जैसा आप उनके लिए चाहते हैं, जैसा आप अपने लिए पार्टनर चाहते हैं, बस वैसी चीज़ों को अपने लिए फील करना शुरू कर दो कि आप भी वैसे ही हैं। It's okay कि आपकी फाइनेंशियल कंडीशन वैसी नहीं है कि आप वैसे लाइफस्टाइल मेंटेन कर सकें, लेकिन ऐसा वैसा विचारों को तो मेंटेन कर सकते हो, अपने बिहेवियर को तो वैसे मेंटेन कर सकते हो।
तो सबसे पहला काम यही है कि अपने लिए एक Right Partner का रेखा चित्र तैयार करें, मतलब कि एक लिखित रूप में, एक प्रॉपर राइटिंग में एक उनके लिए एक पूरा का पूरा एक उसका चित्र तैयार करें, जिससे आपके मन में, आपके सबकॉन्शियस माइंड में उनकी छवि बसेगी और कुछ ही समय के बाद वो इंसान आपको आसपास दिखने लगेगा। तो लेकिन क्या सिर्फ इतने से काम चल जाएगा? बिल्कुल नहीं। इस छवि को आपने बना लिया, लिख लिया, और अब दिन में 1 या 2 बार उस पर प्रॉपर ध्यान लगाएं, बैठें, गहरी सांस लें, सांसों पर ध्यान लगाएं, 10 टाइम डीप ब्रीथ करें और उसके बाद प्रॉपर अपने मन में, कल्पना में, कल्पना शक्ति में जा करके 3 मिनट के लिए शांत होकर के जिसे आपने लिखा हुआ है उसका एक चलचित्र तैयार करें। जो रेखा चित्र आपने बनाया हुआ है उसका चलचित्र तैयार करें। कुछ ही समय बाद आपका मन और आपकी बुद्धि ये स्वीकार कर लेगी कि ऐसा ही कोई इंसान जो है उसे आप पसंद करते हो, और यूनिवर्स में ये सिग्नल जाना शुरू हो जाएगा कि इस तरह का स्वरूप वाला जो इंसान है, इस तरह का पसंद रखने वाला जो इंसान है वो आपको पसंद है, और फिर वो आपसे अट्रैक्ट होगा और आप उससे अट्रैक्ट होगे। मज़े की बात बताऊं, समझना इस बात को बेटा कि जिसे आप खोज रहे हो वो भी आपको खोज रहा है। मतलब कि जिसे आप ढूंढ रहे हो वो भी आपको ही ढूंढ रहा है, क्योंकि आप उसे नहीं मिले हो और आपको वो नहीं मिला है। तो यूनिवर्स ने आप दोनों के लिए तैयार कर रखा है ना, दोनों को जोड़ने के लिए तैयार कर दिया है, क्योंकि आपने ये डिमांड तैयार की है अपने भीतर, तो उसके अंदर भी वैसे ही डिमांड तैयार हो चुकी है। बस आप लोगों के मिलने की देरी है। वो कैसे मिलेगा? जब आप यूनिवर्स में रेगुलर सिग्नल भेजना शुरू करोगे। यूनिवर्स को आप ये कुछ समय के अभ्यास के बाद ये बता दोगे कि आप ये चाहते हो, और जब ये क्लियर हो जाएगा यूनिवर्स को कि आप ये चाहते हो तो वो आपको मिल जाएगा। अब बहुत ज़्यादा डेस्परेट होकर के डेटिंग ऐप्स में मत घुस जाना, सोशल मीडिया के छान मारने मत लग जाना, किसी को भी मैसेज करने मत लग जाना। शांत होकर के बस फ्लो में बहना, बस फ्लो में बहना। कुछ ही समय में आपको वो दिख जाएगा, वो खुद आपको अप्रोच कर लेगा, वो खुद आपको कहीं ना कहीं से मुलाकात हो जाएगी। इस प्रोसेस में 3 से 6 महीने लगते हैं और एक Right Partner को आप अप्रोच करते हैं। और ये सारी चर्चा मैं सिर्फ शादी के उद्देश्य से नहीं बता रहा हूँ कि आपको उसके साथ पूरी लाइफ बितानी है या शादी करनी है, नहीं। मैं सिर्फ आपके अभी प्रेजेंट में एक अच्छे पार्टनर के लिए बात कर रहा हूँ। बहुत लोग एकदम से शादी पे नहीं जाना चाहते, या बहुत लोग एक लंबे समय के रिलेशन के बाद शादी में जाना चाहते हैं, तो इस सब चीज़ में ये काम आएगा। तो इसे ट्राई ज़रूर कीजिए और बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी लाइफ में सुख को अट्रैक्ट कीजिए, हैप्पीनेस को अट्रैक्ट कीजिए, क्योंकि जब आप हैप्पीनेस के साथ रहेंगे तभी आपके पास एक हैप्पी पार्टनर अट्रैक्ट होगा। आशा करता हूँ ये अध्याय आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं आने वाले अध्यायों में, तब तक के लिए नमस्ते जी।